हुआ है हलो लेर्नर्स वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल रुच्छी का एड्यूकेशन हग स्टुरेंट हम यूजी सी नेट पेपर टू एड्यूकेशन का फोर्थ रूंट स्टार्ट कर रहे है आज हम टीचर एड्यूकेशन ठीक है इसका उसका हम मेनिंग नीचर स्कोप टाइब को आज हम पढ़ेंगे सबसे बात करेंगे मीनिंग की कि टीचर एड्यूकेशन होता है क्या है ठीक है कि यह बहुत ही नौन फैक्ट है कि जो क्वालिटी है लेर्नर की और उसकी जो अचीवमेंट्स है कि वह किस पर डिपेंड करती है वह डिपेंड करती कि टीचर क कि किस कितनी है ठीक है उनकि ऑ्रस से इस्तिशटिविटी कितनी है और तीचर की माटवेशन लेवल क्या है उसी पे अचीवमेंट करती है ठीक है जो नेशनल इक कांसल ऑफ तीचर एड्यूकेशन है टीकशी is है उन्होंने की definition दी है teacher education को लेकर कि अब program of education research and training of a person to teach from pre-primary to higher education level ठीक है कि program of education क्या है जिसमें research है training है किसी person की कि किसलिए कि वो teach कर सके from pre-primary to higher education तक वो क्या कर सके teach कर सके teacher education is a program that is related to the development of teacher proficiency ठीक है तर teacher education program एक ऐसा program है जिसमें क्या किया जाता है development की जाती है teacher की proficiency की उसकी competency की ताकि उसको हम enable बना सके empower कर सके हम teacher को कि वो जो कि उसके उसके प्रोफेशन में जो भी requirements है जो भी challenges आएंगे वहाँ पर उनको वो easily face कर सके right देख बटा teacher education में तीन चीज़े जो है वो बहुत ही ज़रूरी होती है first professional skills ठीक है कि teacher जिस profession में है means teaching के profession में है तो वहाँ पर क्या चाहिए उसको उससे related professional skills चाहिए second pedagogical theories ठीक है कि education से लेकिव जितने भी pedagogical theories है उनकी information होने चाहिए उसको कि बच्चों को कैसे पढ़ाना है ठीक है क्या पढ़ाना है ये सब theories को पता होने चाहिए और last है teaching skills ठीक है ये teaching skills कौन कौन से skill किस time पर किस skill के ज़रूरत है किस time किस तो नहीं है वह उससे अच्छी से पता होन चाहिए तो इन सब्सक्राइब करना है यह सब चीज़े जो है उसके अंदर वापिस से डाली जा रही है इंटरनेशन इंसाइक्लोपीडिया आफ टीचिंग इसके बारे में की जो टीचर लुकेशन है उसको थी फेजन में रखा जाता एक प्री सरवेस एक इंदक्शन और ठर्ट जो है वह इन सर्वेस ठीक इन प्रीजिस के साथ जो है जो है इसानियूस नक्शन्रून सिस के सकते हैं राइट नेक्स है कि टीचर एडूकेशन जो बेस करता है कि ठीचर पे ठीचर को हम बनाते हैं वो बाइबर्थ नहीं होते हैं पैदा यह नहीं होते हैं कि टीचिंग में कहते हैं कि असको आठ साइंस के तरह उसको हम चाना और उसको पहुंचाना और उसको पहुंचाने के लिए किन किन स्किल्स की जुरूरत है थीज आर कॉल दा ट्रिक्स ऑफ दा ट्रेट की मीस उस टेट के फिट होने कि जो जो ट्रिक्स चाहिए वो हम टीचर को सिखाते हैं राइट कि टीचर एडूकेशन जो एक ब्रॉड और कॉंप्रेहंसिव कॉंसेप्ट है ठीक है इसमें प्री सर्विस इन सर्विस प्रोग्राम होते हैं ठीक है इसमें इंवाल्मिन थे वेरिस कम्यूनिय प्रोग्राम्ज की ठीक है डीकेशन होगई नौन फॉर्मल एडुकेशन प्रोग्राम तो ट्रेसी होगई ड्रॉप्मेंटल अक्तिविटीज गें सब चीज़ भी जो किसमें आजाती नहीं आजाती है, okay, it is a ever evolving or dynamic process है, ठीक है, in order to prepare teacher who is competent to face the challenges of the dynamic society, ठीक है, हम क्या करते है, teachers prepare करते हैं, जो इस society के challenges को face करने के लिए बनाए जाते हैं, ठीक है, जो सारा सार किसको करते हैं, किस पर depend करता है, इसके curriculum पे, curriculum design पे, structure कैसा है, organization कैसी है, इन सब चीज़ों पे, जो है, किदर teacher education program, उसका जो सार है, किते हैं, वो इसी में छुपा रहता है, ठीक है, इसके लावा करते है, teacher education program जो है, इसे वो different stages में काम करते हैं, right, different stages में, जैसे कि pre-primary हो गया, primary हो गया, secondary हो गया, higher education हो गया, different different stages पे जो है यह काम करते हैं, right, और इसके लिए उनको different different level की, जो preparation करवाए जाती है, इसके लावा करते हैं, क्या है, इसमें जो है, basically आप क्या है सकते हैं, कि जो gestalt emerge from the conceptual blending, means basically blending होती है, whole teaching आती है, knowledge आता है, skills आती है, बाकि सारे activities के साथ, जो है, आपको native discipline के साथ, जो है, professional, जो teacher है, उसक करते हैं, कि एक ऐसा system है, जो involve करता है, interdependency of किसकी input क्या था, processing क्या रही, और उसकी output क्या है, ठीक है, तो यह थी हमारी nature of teacher education, next हम बात करेंगे, scope of teacher education, ठीक है, यह teacher education जो है, different level पे जो है, वो काम करता है, first है, different levels, different levels क्या क्या आएंगे, इसमें, जैसे आजाएगा हमारा pre-primary, primary education, secondary, then higher education, ठीक है, ठीक है, ठीक है, different levels है, कि scope कहां है, means कहां कहां पे जो teacher education का काम हो सकता है, pre-primary, primary, secondary, higher education, इन सभी levels पे जो है, teacher की जुरूरत पढ़ती है, ठीक है, से कित है, triangular basis of teacher education, means क्या है, three basis है, क्या है, ठीक है, तरी बेसिस है, फॉस्ट इस फिलोसफी, सिकेंड इस, सोशियोजी, अन थर्ड इस साइकोलजी, ठीक है, फिलोसफी के पेसिक, इमीन जो स्कूल फिलोसफी है, एंशेर्ट, मॉदन फिलोसफी क्या थी, उसके बारे में जो है, वो बताया जाता है, psychology में means बच्चों को कैसे समझना है उनकी understanding कैसे करने है उनकी development कैसे करने है यह समझाया चाता है और sociology के society के need क्या है society एक डाइनमिक चीज़ा बदलती रहती है तो उसकी क्या needs है इसके according जो है teacher education जो है वो काम करता है philosophy, psychology and sociology next is aspect of teacher education teacher education क्या aspects है एक ही काम करती है who पे means कौन पढ़ा रहा है teacher second आएगा whom किसको पढ़ा रहा है student next आएगा what क्या पढ़ा रहा है content क्या है उसका ठीक है और fourth आजाएगा हमारा how कि क्या skills है क्या strategies आप यूज़ कर रही है ठीक है इन aspects पे काम करता है teacher education किस पे who कौन पढ़ा रहा है किसे पढ़ाया जा रहा है what क्या content है जो आप उनको पढ़ा रहे हैं और how कौन सी strategies है जो उनको use करके जो आप बच्चों को पढ़ा रही हैं ठीक है these are the aspects of teacher education next है हमारे types of teacher education किस किस टाइब की teacher education programs जो है जो इस टाइब वोग कर रहे हैं okay first है हमारा pre-primary teacher education program ठीक है pre-primary education programs जो है यह बेसिकली जिसको कहेंगे हम kindergarten one test rate system ठीक है यह होते है हमारे यह programs ठीक है इनकी minimal qualification जो है कि हाई उसके प्लस टू पास करके जो है आप इनकी टीचर बन सकते हैं उसके लिए आपको one year diploma की ज़रूरत होती है इसमें आपको one year diploma करना पड़ेगा ठीक है उसके आप प्री प्राइमरी टीचर जो है वो बन सकते हैं इसके बाद है हमारा प्राइमरी टीचर प्राइमरी टीचर की भी बेसिक को लिए प्लस टू पास करनी है आपको उसके बाद one year या फी टू यह मुस्ली अब टू यह ही हो गए है टीचर के लेड़् और या फिर जिसको जेबिटी भी कहते हैं वो प्रोग्रम पहले प्रोग्रम कहीं लंब यह प्रोग्रम काफी थे फूर्ट फाइमरी इरस के बीड्रेट ग्राइमरी टीचर बन सकते हैं तो फिक लिए अब च्छीए घ्र वर्ट इसके लिए डेलिए है ठीक है इसके बाद 2-year B.Ed program ठीक है उसके बाद आपके जो भी टैट वगए तक चाहिए आपको that is a qualification और हाई education की बात करें हैं तो means अगर आप माल लोगर आपसे college level की बात करें तो आपको graduation plus B.Ed, M.Ed, Net ठीक है अगर आप university level की बात कर लेते हैं इसके साथ इस qualification के साथ आपको PhD ठीक है PhD के जुरूद भी पड़ेगा इसमें राइट और vocational teacher training जो है उसमें सबसे पहले आएगा one year diploma in the diploma in physical education one year diploma है ठीक है इसके लावा art and craft ठीक है इसके लावा dance music ठीक है इन सब की टीचर बन सकते हैं आप उसका वह हूम साइन्स यह हमारे vocational वाले में आते हैं ठीक है home science ठीक है यह सब की जो है वह vocational teacher training जो है वह हो होती है इन vocational पे आप जो है वह वह टीचर जो है वह बन सकते हूं right I hope आज का topic अपके helpful रहेगा please like share and subscribe कीजेगा जून भी तक नहीं किया और bell icon को जरूर दबा देजेगा ताकि साइड notification आपको time time milti रहे thank you and have a nice day